नमस्कार, मेरा नाम बीना है और आप the india top देखना शुरू कर चुके हैं। bihar और bihar का एक ऐसा कानून जो इन दिनों हर किसी के लिए सरदर्द बन बैठा हुआ है। अब आप सोच रहे होंगे कि bihar का कौन सा ऐसा कानून है, तो आप सभी इससे जानते होंगे bihar का शराबबंदी कानून है जिससे लोग काफी परेशान हैं। इसके साथ ही सिर्फ आम जनता ही नहीं बल्कि अब खुद सरकार में शामिल लोगों के लिए भी ये सरदर्द बन बैठा हुआ है। आपको बता दें, अब तो हद ही हो गई है, इस कानून से हाईकोर्ट भी परेशान हो गया है। जी हां, अब Patna High Court की ने भी Supreme Court से गुहार लगाई लगानी पड़ी है शराबबंदी कानून को लेकर। आखिर क्यों ये हाईकोर्ट के लिए सरदर्द बन गया है, हम इसकी बात करेंगे। इसके साथ ही आपको बता दें कि ताजा मामले की बात करें जो कि शराबबंदी कानून से जुड़ा हुआ है, तो खुद सी एम NitishKumar के गृह जिला नालंदा में नौ लोगों की जान जो है चौदह जनवरी को शराब पीने के कारण हो गई है। आपको बता दें, bihar में दो हज़ार सोलह से शराबबंदी कानून लागू है, पर अब तक bihar में पूर्ण शराबबंदी नहीं हो पाया है। हालांकि सरकार की ओर से तमाम प्रयास किए जा रहे हैं कि कैसे bihar में शराबबंदी कानून को सफल बनाया जाए। सरकार ने एड़ी चोटी एक कर दी है इस कानून को सफल बनाने में, इसके बावजूद भी यह कानून विफल है। अब बात कोर्ट की, तो आपको बता दें कि bihar में शराबबंदी कानून के तहत हो रही लगातार कार्रवाई के बाद गिरफ्तारी और फिर अभियुक्त द्वारा जमानत की अर्जी, कार्रवाई, गिरफ्तारी, जमानत की अर्जी की इस प्रक्रिया में न्यायालय काफी परेशान हो गया है। इस प्रक्रिया ने न्यायालयों में कामकाज को बाधित कर दिया है। इस बात को लेकर हाल ही में Supreme Court के मुख्य न्यायाधीश एन वी रमन ने भी टिप्पणी की थी। अब शराबबंदी कानून के तहत की गिरफ्तारी के बाद जमानत की अर्जी को लेकर Patna High Court द्वारा Supreme Court को इस बात की जानकारी दी गई है कि bihar में शराबबंदी कानून लागू होने के कारण जमानत याचिकाओं में भारी बढ़ोतरी हुई है। Patna High Court ने जो जानकारी दी है उसके अनुसार लगभग पच्चीस प्रतिशत नियमित जमानत याचिका केवल शराबबंदी से जुड़ी हुई है। यही नहीं, Patna High Court ने सर्वोच्च न्यायालय को जो जानकारी दी है जिसके अनुसार उनचालीस हजार छह सौ बाईस जमानत के लिए जो आवेदन पड़े हैं उनमें इक्कीस हजार छह सौ इकहत्तर अग्रिम और सत्रह हजार नौ सौ इक्यावन नियमित जमानत याचिकाएं लंबित है। यही नहीं, बीस हजार चार सौ अंठानवे अग्रिम और पंद्रह हजार नौ सौ अठारह नियमित जमानत याचिकाओं में सहित छत्तीस हजार चार सौ सोलह ताजा जमानत आवेदनों पर विचार किया जाना अभी बाकी है। आपको बताते चले, पटना उच्च न्यायालय द्वारा इन बातों की जानकारी दी गई है कि जजों के स्वीकृत पदों से आधे से भी कम के साथ फिलहाल कामकाज किया जा रहा है, इसलिए याचिकाओं से निपटारे में भी विलंब हो रहा है। बता दें कि याचिकाकर्ता अभयानंद शर्मा द्वारा Patna High Court में मामलों के सूचीबद्ध नहीं होने के कारण Supreme Court के समक्ष याचिका दायर की गई थी। इस मामले में Patna High Court का पक्ष लेते हुए अधिवक्ता गौरव अग्रवाल द्वारा शीर्ष Supreme Court में यह बताया गया है कि मामलों के निपटारे की निगरानी मुख्य न्यायाधीश द्वारा रोजाना की जा रही है। न्यायाधीश अजय रस्तोगी और न्यायाधीश अभय ओका की पीठ द्वारा जो है हाईकोर्ट में जमानत याचिकाओं के लंबित रहने की चिंता जाहिर की गई थी। bihar में शराबबंदी कानून को सफल बनाने के लिए बड़े अधिकारियों तक को जो है सरकार ने फील्ड में उतार दिया। ड्रोन से नजरें रखी जा रही है, सी सी टी वी कैमरा लगाया गया है, सोशल मीडिया पर जो है लगातार जो है प्रचार प्रसार किया जा रहा है। इसके बावजूद भी bihar में पूर्ण शराबबंदी देखने को नहीं मिल रही है। आपको बता दें कि लगातार कई खेपे शराब की बरामद हुई हैं, इसके साथ ही कई अधिकारी भी पकड़े गए हैं इसमें शराब का सेवन करते हुए। आपको बता दें कि कई लोग जो है जेल की हवा खा रहे हैं, फिर भी bihar में शराबबंदी कानून जो है सफल होता नहीं दिख रहा है। आपको बता दें कि विपक्षी द्वारा तो लगातार ये कहा ही जाता रहा है कि शराबबंदी कानून bihar में विफल है, इसमें कुछ बदलाव किए जाने चाहिए। इसके साथ ही एन डी ए में शामिल जो भी सरकार का हिस्सा है वो भी लगातार मुखर होकर इस बात की मांग करते रहे और शराबबंदी कानून के खिलाफ जो है मोर्चा खोले हुए रहते हैं। ऐसे में ये शराबबंदी कानून जो है bihar के bihar सरकार के लिए, खासकर नीतीश कुमार के लिए चुनौती बन गया है, सरदर्द बन बैठा है कि किस तरह आखिर bihar में शराबबंदी कानून को जो है लागू किया जाए। इससे पहले भी आपको बता दें कि गोपालगंज में और बेतिया में जो है अक्टूबर नवंबर में दो हज़ार इक्कीस की बात करें तो अंतिम महीनों में तैंतीस से अधिक मौतें जहरीली शराब के कारण हुई थी और तब एक समीक्षा बैठक जो है नीतीश कुमार द्वारा की गई थी। इस समीक्षा बैठक में कई सख्त निर्देश लिए गए थे और उसका पालन भी किया गया। हालांकि इसके बावजूद भी एक अगला कांड जो है नालंदा में हुआ है। आपको बता दें कि चौदह जनवरी को ये कांड हुआ है। बीते शुक्रवार को आपको बता दें कि ये कांड हुआ है जिसमें नौ लोगों की जान चली गई है। सुबह तक की बात करें तो इसमें सिर्फ छह लोगों की जान जाने की खबरें सामने आ रही थी, लेकिन आ, शाम ढलते ढलते जो है इसमें नौ लोगों की जान चली गई है। अभी तक जो है तीन लोगों की हालत गंभीर बनी हुई है। ऐसे में सरदर्द बन गया है bihar में शराबबंदी कानून, नीतीश कुमार के लिए चुनौती हो गया है। नीतीश कुमार जब अलग हथकंडा अपनाते हैं अपराधियों को पकड़ने के लिए, तस्करी करने वालों के लिए, तो तस्करी जो करते हैं, शराब का सेवन करते हैं, वो लोग कोई अलग ही हथकंडा अपना लेते हैं और प्रशासन को, सरकार को जो है चुनौती दे देते हैं। ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि क्या दो हज़ार सोलह के बाद और लगातार जो है सरकार प्रयास कर रही है कि bihar में शराबबंदी कानून को सफल बनाया जाए, इसके बावजूद भी आखिर क्यों bihar में शराबबंदी कानून सफल नहीं हो पा रहा है? आप इस पूरे विषय पर अपनी राय रखिए। इसके साथ ही अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और ऐसे अन्य तमाम खबरों के लिए बने रहें the india top के साथ।